Hello friends, welcome back to my channel Mathbrac. आज हम सीखते हैं किसी भी monomial को एक दो तीन, तीन पद है इसके अंदर तो त्रिपद है, यानी TRINOMIAL से हम कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। किसी भी monomial को एक दो तीन चार पाँच, इसमें एक या एक से ज़्यादा पद होते हैं वो हमारी polynomial है, ये भी हमारी polynomial है, बट इसमें मैंने तीन से ज़्यादा पद लिए हैं, ठीक है। तो किसी भी एक monomial को polynomial से आप कैसे मल्टीप्लाई करोगे वो हम आज सीखते हैं। तो हमें इसमें क्या करना है, जो बाहर monomial लिखा हुआ है ये सब ब्रैकेट के अंदर बंद है, ठीक है। इस बाहर monomial से इसको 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 तीनों को मल्टीप्लाई करना है। तो डायरेक्ट हम कैसे मल्टीप्लाई करते हैं आज हम वो सीखते वो देखते हैं। थ्री की मल्टीप्लाई फोर से ट्वेल्व, ये पी था और ये पी स्क्वायर, इस पी के ऊपर कुछ नहीं तो वन, पी पी, तो यहाँ पर भी क्या है पी, एक और यहाँ पे कितना है दो, तो टोटल कितने हो गए थ्री। फिर आप आए प्लस पे, अब इसकी और इसकी मल्टीप्लाई करनी है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यहाँ पर भी पी है यहाँ पर भी पी है, इसके ऊपर वन है, इसके ऊपर कुछ नहीं तो वन है, वन और वन टू, फिर प्लस पे पहुंच गए। अब आए आप सेवन पे, अब थ्री पी की मल्टीप्लाई सेवन से करनी है, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, और ये क्या है पी की पावर वन, तो यहाँ पर भी क्या आएगा पी की पावर वन या फिर पी। नेक्स्ट, अब इस monomial की इस पूरे से मल्टीप्लाई आपको करनी है, तो मतलब इसकी हर टर्म्स से मल्टीप्लाई आपको करनी होगी। तो इसकी मल्टीप्लाई पहले इससे करेंगे, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिर्फ इनको देखना है, एक्स इसमें भी एक्स इसमें भी है, तो ये यहाँ पर लिख दिया। इस एक्स के ऊपर वन है और इस एक्स के ऊपर टू है, वन और टू थ्री। फिर आप पहुँचे प्लस पर, फिर इस टू एक्स की मल्टीप्लाई फाइव एक्स वाई से करनी है, तो टू फाइव ज़ा टेन, यहाँ पर एक्स है यहाँ पर भी एक्स है, एक्स के ऊपर वन है तो यहाँ पर भी वन ही है, कुछ नहीं है तो वन है, वन और वन टू। अब यहाँ पर तो कुछ बचा नहीं, यहाँ पर क्या बचा वाई, वाई हमने एज it is लिख दिया। अब किस पे पहुँचे प्लस पे, और क्या बचा ये सेवन, इस सेवन और इस टू एक्स की मल्टीप्लाई करनी है, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और ये क्या लिखा है इसके साथ एक्स, तो आएगा ये फोर्टीन एक्स। नेक्स्ट आपको फाइव वाई की मल्टीप्लाई इन सबसे करनी है, तो फाइव वाई और यहाँ पे क्या लिखा है एक्स, इसकी मल्टीप्लाई कैसे करके फाइव, यहाँ पे तो वन होगा, जीरो तो हो नहीं सकता ना, फाइव इंटू वन तो फाइव ही होगा, क्योंकि अगर आप ज़ीरो इंटू करोगे तो ये क्या हो जाएगा ज़ीरो ही हो जाएगा, इसलिए x को हम वन इंटू एक्स लिख सकते हैं। तो फाइव इंटू वन फाइव हो गया, यहाँ y बचा और यहाँ पे x बचा, तो वाई एक्स लिख दो चाहे एक्स वाई लिख दो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब आए प्लस पे, फिर क्या है y और यहाँ पर क्या है फाइव वाई, फाइव वाई को क्या लिख सकते हो वन इंटू वाई, फाइव वन ज़ा फाइव, वाई की मल्टीप्लाई y से कितना आ जाएगा स्क्वायर कैसे आया? इस वाई के ऊपर कुछ नहीं तो वन, इस वाई के ऊपर कुछ नहीं है तो वन, वन और वन ऐड करके टू आ गया। नेक्स्ट आप पहुँचे प्लस पर। अब क्या है, यहाँ पर जेड है और यहाँ पर फाइव फाइव, ठीक है, इसके साथ कुछ नहीं है तो क्या है, मतलब वन, वन और फाइव की मल्टीप्लाई की कितना आया, फाइव। यहाँ पे क्या बचा वाई, यहाँ पे क्या बचा जेड, वाई जेड लिख दो चाहे जेड वाई लिख दो। फिर आया प्लस पे, अब यहाँ पे क्या है टू एल, यहाँ पे क्या है फाइव फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, वाई और एल बच गया, टेन वाई और एल बच गया था। फिर से प्लस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे क्या बचा एम, यहाँ के यहाँ पे क्या बचा वाई, तो एम वाई इसके साथ आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे आपका है three x, three x into four L square, पहले नंबर के नंबर से मल्टीप्लाई, थ्री फोर जा ट्वेल्व। अब यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर एल स्क्वायर है, दोनों बिल्कुल अलग अलग हैं, तो इनको एज it is लिख दो। फिर आया आप इस प्लस पे, फिर आया आप फाइव एम स्क्वायर पे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पर एम स्क्वायर है, तो एक्स और एम स्क्वायर दोनों अलग अलग थे, मल्टीप्लाई करके तो एक साथ लिखे जाएंगे। फिर आप पहुँचे प्लस पे, फिर आया सिक्स एन स्क्वायर और थ्री एक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, तो एटीन लिख दिया। एक्स है यहाँ पर एन स्क्वायर है, तो एक्स एन स्क्वायर तो अलग अलग हैं, इनको ऐसे ही मल्टीप्लाई करके एक्स एन स्क्वायर हम लिख सकते हैं। तो आज की क्लास में हमने सीखा कैस किस तरीके से एक मोनोमियल को TRINOMIAL या त्रिपद से या फिर किसी भी polynomial से मल्टीप्लाई करते हैं। मोनोमियल में आपको सिर्फ यही करना होता है, बाहर जो लिखा होता है उसकी मल्टीप्लाई ब्रैकेट के अंदर जो कुछ भी लिखा हुआ होता है उसकी इससे भी इससे भी इससे भी सबसे करते चलते हैं, मतलब सभी टर्म से ब्रैकेट के अंदर जो कुछ भी टर्म्स होती है उनसे मल्टीप्लाई करते चलते हैं।